हेलो दोस्तों नमस्कार जैमाता दे हमारे शुगर कीचन एंड हेल्थ तीप चेनल पर आपका एक बार फिर से हार दिख स्वागत बहुत बहुत अभी नंदन और मैं अशारानी आज शुगर वाले भाई भेहनों के लिए बहुत ही जबर्दस टोपिक लेकर आयूं आज मैं ल सुगर में बहुत ही जादा फैदेमंद होती है और सुगर में ही नहीं मेथी अनेक व बिमारियों में भी लाबकरी होती है यह देखे मेथी हरी मेथी पत्तेदार मेथी बहुत ही फैदेमंद होती है यानिके मेथी के पत्ते सुगर में बहुत ही लाबकरी होते हैं मेथी में फाइबर एंटी ओक्षिडेंट भरपूर मातरा में पाया जाता है जो कब्ज और पाचन से जुड़ी समस्चा को भी दूर करती है मेथी का शुगर वाले कैसे इस्तिमाल करें यह बताने से पहले तमाम शुगर वैबी पी वाले भाई बहनों से विंती करती हो कि नियमित दोनों समस्चा जरूर करें 45 मिंट सुबह 45 मिंट श्याम को भियाम जरूर करें और अपने खान पान का विशेश धियान रखें अब जान लेते हैं आप मेथी का श्तिमाल कैसे करें सबसे पहले मेथी को अच्छे से साफ करने है साफ करने के बाद इसको दो लेना है दोने के बाद इसको बारी काट लेना है काटने के बाद आप इसकी सबजी बना सकते हैं या फिर आप इसकी रोटी बना सकते हैं परन्तो आज मैं मेथी का राहिता बनाऊँगी जो बहुती स्वादिष्ट और फैदे मंद होता है जो बलड सुगर लेवल बढ़ने से रोकता है आईए जान लेते मेथी का राहिता कैसे बनाई और इसके लिए में क्या कैसा मगरी चाहिए सबसे पहले मेथी को काट लेंगे ऐसे पत्ते पत्ते लेने और इनको ऐसे बारी टुकुड़ों में काट लेंगे बिल्कुल बारी काट ना काटने से पहले मेथी को दो लेना है यह हमने दो कर रखिए अब काटने के बाद इसको किसी पैन में डालकर अच्छे से बून लेंगे और भूनते समय इसमें हलका सा नमक डालेंगे तेंधा नमक डालना है बूनने के बाद यह देखिए ऐसी हो जाती है देखिए एकदम नरम हो जाती है उबालना नहीं सिरफ इसको बूनना अच्छे से अभी देखिए इसको किसी बरत्र में डालेंगे अब हम इसमें लस्ती डालेंगे लस्ती डालनी है लस्ती डालने के बाद हम इसमें डालेंगे सेंधा नमक स्वादकी साबसी हलका डालना है क्योंकि मेथी में पूनते समय हमने नमक डाला था अब थोड़ा से डालेंगे साबूत जीरा जो हमने तवे पर भून कर रखा है एक चुटकी अजमायन दोगे इसको भी हमने तवे पर भून कर रखा है अब डालेंगे थोड़ा काली मिर्श पोडर अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे अब यह मेथी जो बचे इसको भी डाल देंगे अब यह देखिए हमारा मेथी कर राइता बिल्कुल तैयार है जो बहुत ही स्वादिस्ट होता है और बहुत ही जल्दी बन जाता है और यह आपके खाने का स्वाद बढ़ाएगा आपको बिल्कुल भी नुकसान नहीं देगा और धन्यवाद दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आयो लाइक सेर जरूर करें और हमारे चेनल पर बने रहें नहीं नहीं जानकारी पाते रहें और हमारे चेनल को सब्सक्राइब जरूर करें जय माता दोस्तो